मम्मी मुझे अभी तक एक्सेप्ट नहीं कर पाई है।
पिछली शादी में भी ऐसे बहानेबाजी करती थी, आज महारानी के लिए खाना परोसा जा रहा है। ऐसी लड़की जिसकी पहले शादी टूट चुकी हो, मैं हरगिज़ भी अपने घर की कभी बहू ना बनाती।
तुम्हारी मम्मी मुझे अभी तक एक्सेप्ट नहीं कर पाई हैं। पता नहीं कभी दिल से एक्सेप्ट कर पाएंगी या नहीं। मैं कितना भी कोशिश करूँ अपने पास्ट को पीछे बुला के आगे बढ़ने की, पर वो पास्ट कहीं ना कहीं से वापस मेरे सामने खड़ा हो जाता है।
अमृता, मम्मी अभी तुम्हें ठीक से जानती नहीं है। तुम टाइम दो दोनों के रिलेशनशिप को बिल्ड होने में। I am sure कि मुझसे ज़्यादा तुम्हें प्यार करेंगे, because I know कि तुम कितनी अच्छी हो।
ओह शिट, 6 बज गए यार और पता ही नहीं चला। चलो नहीं तो मम्मी जी गुस्सा करेंगी। जल्दी चलो।
कोई बात नहीं, मैं बोल दूंगा ना मम्मा को हम बाहर घूमने चले गए थे।
और प्लीज़ ना ऐसा कुछ नहीं बोलने वाले हो। वैसे मम्मी जी मुझे पसंद नहीं करती है, ऊपर से तुम मेरी तरफदारी करने लग जाओगे ना तो और गुस्सा करेंगे। प्लीज़ जल्दी चलो, let's go प्लीज़.
तुम बहुत ज़्यादा सोचती हो। चलो।
टाइम देखा कितना हो रहा है? क्या चाहती हो कि मैं सारा दिन नौकरानी बनके घर में काम करूं और महारानी बाहर से मजे करके आए?
नहीं mummy ji, I am sorry, वो एक्चुअली ऑफिस में बहुत हेक्टिक डे था, इसलिए हम पार्क चले गए और वहाँ पर टाइम का पता ही नहीं चला।
पिछली शादी में भी ऐसे बहानेबाजी करती थी।
मम्मा आपने क्या बात।
सॉरी मम्मी जी, मैं आगे से ध्यान रखूँगी।
तुम फिर से सब्जी में नमक डालना भूल गई, तुम्हारी पहली शादी की तरह।
जी I am really sorry mummy, अभी लेके आती हूँ।
अमृता, तुम भी आइए खाना खा लो।
पहले आप लोगों को खिला लूँ फिर खा लूँगी।
हम कौन सा यहाँ पे घर में 10 लोग खा रहे हैं यार, तीनों तो खा रहे हैं, तुम भी खा लो।
कोई बात नहीं, आप खा लो।
अच्छा मैं ही डाल देता हूँ।
नहीं नहीं, it's okay.
पता नहीं मेरे बेटे को कैसे अपने बस में कर लिया। आज तक प्लेट तक नहीं उठाने दी मैंने अपने बेटे को, और आज महारानी के लिए खाना परोसा जा रहा है।
मम्मा मैं कब से नोटिस कर रहा हूँ आपको, अब अमृता से इतनी चिढ़ के क्यों बात कर रहे हो? मम्मा इतनी नफरत क्यों?
तुम्हें क्या लगा कि तुम एक तलाकशुदा से शादी कर लोगे और मैं उसे अपने घर की बहू एक्सेप्ट कर लूंगी?
मम्मा शादी से पहले ये सब बातें हो तो चुकी थी ना, तो अब आप फिर से शादी के बाद ये talaak talaak की बातें क्यों कर रहे हो?
शादी सिर्फ तेरी जबरदस्ती की वजह से हुई थी, क्योंकि तू मान नहीं रहा था, वरना जिसकी पहले शादी टूट चुकी हो उसे मैं अपने घर की बहू कभी ना बनाती।
अमृता, मम्मी यही चाहते थे ना आप?
तुझे इसी के आंसू दिखाई देते हैं। इसकी वजह से जो मुझे लोगों के ताने सुनने पड़ते हैं, कभी सोचा उसके बारे में? बच्चों की जिद के आगे माँ बाप को झुकना ही पड़ता है और हमने भी वही किया।
मम्मी पड़ोसी कौन सा हमारे घर के अंदर आके देखते कि अमृता कैसी लड़की है? आपको सोसाइटी की क्या पड़ी है इतनी?
तो बाकियों ने गलत कहा ही क्या है? अगर इतनी चंगी लड़की होती तो इसकी पहले शादी ना टूटती।
मम्मा मैं अमृता के पास जानता हूँ, उसका डिवोर्स हुआ इसका मतलब ये नहीं है कि उसे खुश रहने का हक नहीं है। वो भी एक नॉर्मल लाइफ डिजर्व करती है ना। वो अपनी तरफ से पूरी कोशिश कर रही है कि वो आपके दिल में जगह बना सके। मुझे वो आपको गुस्से में जवाब भी नहीं देने देती कि आपको बुरा ना लग जाए। एक बार उसे एक्सेप्ट करके देख लो, जैसे वो है वैसे उसको एक बार अपना के देख लो, उसका पास्ट भुलाकर उसे उसके प्रेजेंट एक्सेप्ट करके देख लो यार। मम्मा एक बार उसे चांस दे के देख लो, वो बहुत अच्छी लड़की है। और माँ अगर आप ऐसा नहीं कर पाओगे ना तो मुझे मजबूरी में घर छोड़ के जाना पड़ेगा। Because जितना फ़र्ज़ मुझे बेटे के तौर पे आपको खुश रखने का है ना, उतना ही मुझे अमृता को खुश रखने का है। और मैं रोज़ रोज़ उसे तकलीफ सहते हुए देखना नहीं चाहता, और ना ही आपको। I am really sorry Amrita, I am really sorry. मैंने तुम्हें प्रॉमिस किया था कि मैं तुम्हें एक नई ज़िंदगी दूंगा, तुम्हारी पास्ट मेमोरीज को कभी भी वापस नहीं आने दूंगा। बट मुझे लगता है कि यार इस घर में वो पॉसिबल ही नहीं है। मैंने सोच लिया अमृता, हमें घर ही छोड़ देंगे।
नहीं राजीव, हम घर छोड़ के नहीं जा सकते। अगर हम घर छोड़ के चले गए तो मम्मी जी का ध्यान कौन रखेगा?
अमृता तुम अभी भी ये बोल रही हो?
राजीव, मैं मानती हूँ कि मम्मी की बातें मुझे बहुत बुरी लगती हैं, बहुत हर्ट होती हूँ, पर शायद इसमें उनकी कोई गलती नहीं है। इस सोसाइटी में एक लड़की का दूसरी शादी करना एक लड़के के दूसरी शादी करने से बहुत डिफिकल्ट होता है, पर फिर भी तुम्हारी खुशी के लिए वो मानी ना। इसलिए अब मेरा फर्ज बनता है कि जब तक वो कन्विंस ना हो जाए और जब तक वो मुझे एक्सेप्ट ना कर ले, तब तक मैं कॉन्टिन्यूसली एफर्ट्स करती रहूँ। और मुझे पूरा विश्वास है, तुम देखना एक ना एक दिन मैं उनका दिल ज़रूर जीतूंगी।
कोई बात नहीं, सब ठीक हो जाएगा।
मम्मी जी आप किचन में क्या कर रही हैं? I am sorry mummy जी, वो ना अलार्म का मैं रोज़ रखती हूँ पर आज बहुत लेट बजा, पता नहीं क्यों। आप, मैं कर लेती हूँ।
अरे बेटा, तेरा अलार्म सही टाइम पर बजा था, मैंने सोचा चाय आज मैं बना लूं, तो पिएगी मेरे हाथ की चाय?
अरे क्या बात है, आज दोनों सास को अच्छे मूड में। मैं सपना तो नहीं देख रहा?
सपने के बच्चे, तू चल बैठ वहां पर और मैं तेरे लिए चाय लेकर आती हूँ।
क्या बात है, आपके हाथ की चाय। <laughs>